गुस्साए पुलिस वालों ने ऐसा क्यों किया कि थाने पहुंचकर अपने हथियार जमा कर दिए, बोले ये हथियार रख लीजिए। और 22 से ज़्यादा करीब थाने ऐसे हैं जहां पर काम करने वाले ये सहायक आरक्षक गुस्सा कर एक मैदान में इकट्ठा हुए और अपने हथियार लेकर पहुंच गए थाने और अधिकारियों से कहा कि जमा कर लीजिए इन हथियारों, हथियारों को हमारे। कहाँ का मामला है? बीजापुर का है। आपको बता दूं, यहाँ पर दरअसल सहायक आरक्षक जो हैं उनका गुस्सा निकला इस बात को लेकर कि रायपुर में जो उनके परिजन प्रदर्शन कर रहे थे उस दौरान उनके साथ मारपीट हुई, लाठी चली उन पर, उनके साथ जो व्यवहार हुआ इसको लेकर आक्रोश था। यही वजह है कि यहाँ के स्थानीय एक पार्क में ये सब सहायक आरक्षक, जिनकी संख्या 20 से ज़्यादा थाने बताए जा रहे हैं, एक साथ जुट गए, थाने पहुंच गए और अपनी बात रखने के लिए, अपना गुस्सा दिखाने के लिए लाइन में लगकर हथियार भी जमा करा दीजिए। क्या करा दिए? क्या मामला है? क्यों सहायक आरक्षक गुस्सा है और क्यों हथियार जमा कराने की बात करी? सुनिए।
सर वो जब रायपुर में मारपीट किए हैं सर, ये उन लोग उनको अन्याय मिलना चाहिए सर। उन लोग बिना पूछे लेडीज़ के ऊपर हाथ उठाए, ये गलत बात है सर। जो अधिकारी है वो समझते हुए ड्यूटी अपना निभाते हुए ये लेडीज़ के ऊपर में हाथ उठाए, ये गलत किए हैं सर। ये बहुत गलत है, इनको अन्याय मिलना चाहिए सर किसी भी प्रकार से।
आप लोग भी पुलिस, पुलिस प्रशासन से जुड़े हुए हैं, जिस टाइप से आपके फैमिली के साथ हो रहा है, इस बारे में क्या बोलना चाहते हैं?
हाँ जी सर। इस बारे में हम लोग इसीलिए वो सुन के सर हम लोग सब के सब राइफल जमा करके हम जाएंगे बोल के।
पुलिस आरक्षक की बात तो आपने सुनी, सहायक पुलिस आरक्षक ने अपनी बात करी, लेकिन जो अधिकारी हैं पुलिस के, इस पूरे मामले को लेकर क्या कह रहे हैं ये भी सुन लीजिए।
संभाग के अंतर्गत स्थानीय पुलिस बल के साथ साथ सहायक आरक्षक संवर्ग का भी हमारे पास काफ़ी बड़ी संख्या में जो स्टाफ तैनात है वो लोग सभी प्रकार की ड्यूटी में अब तक बहुत उत्कृष्ट तरीके से काम करते आ रहे हैं और उनके सर्विस विषय को लेकर समय समय पर कुछ उनका मांग रहते हैं, उसका कई बार हम लोग के समक्ष भी पेश होकर अपना बात को रखा, उसमें अधिकतम विषय को निराकरण भी किए गए थे और कुछ विषय जो शासन स्तर पर कुछ मुख्यालय स्तर पर है, इस बात को लेकर कल पुलिस मुख्यालय में डीजी साहब से भी उन लोग की मुलाकात हुई है। उन सबकी मांग के बारे में गंभीरता से विचार विमर्श किए गए थे और पूरा उम्मीद आने वाला जल्दी इसमें सकारात्मक कुछ निर्णय हो सकता है।
सुना आपने, अधिकारी कह रहे हैं कि हम बात कर रहे हैं और जो शीर्ष स्तर के अधिकारी हैं प्रदेश मुख्यालय में उनसे भी बात की जाएगी, जल्दी इस समस्या का समाधान निकाला जाएगा। लेकिन बड़ा सवाल ये उठता है कि पुलिस वालों का ये जो गुस्सा है यानी आक्रोश है, इस तरीके निकला कि हथियार जमा कराने पहुंच गए अपने ही थाने में। बीजापुर से आप तक एक बार पहुंचाई हमारे संवाददाता धर्मेंद्र महापात्र ने। आप देखते रहिए MP Tak.